प्रिय विद्यार्थियों, नमस्कार। भिखारीदास रीतिकाल के एक बड़े कवि हैं, जिन्होंने रीति काव्य के लक्षणों के अनुरूप और संस्कृत परंपरा के आधार पर अपनी रचनाएँ लिखी। काव्य निर्णय उनका महत्वपूर्ण ग्रंथ है, लेकिन जो संकलित अंश आपके पाठ्यक्रम में है उसमें उनके भक्ति पदों को समाहित किया गया है और यह माना जाता है कि वे राम के भक्त थे, विष्णु के भक्त थे। पिछले पदों में आपने विष्णु की भक्ति उन्होंने देखी और किस तरह से वो अवतार के द्वारा संसार में कल्याण करते हैं, इस भावना को देखा। यहाँ पर जो अगला पद आ रहा है इसमें भी राम की महिमा है और बताते हैं कि राम बुद्धि के भंडार हैं और संसार रूपी सागर से पार कराने वाले हैं। तो वो कहते हैं कि आगर बुद्धि उजागर है भव सागर की तरनी को खिवैया, व्यक्त विधान आनंद निधान है भक्ति सुधारस प्राण भवैया। जानया है अनुमानया है मन मान के दास भयो है शिवैया, मुक्ति को धाम है राम को धाम है राम को नाम है कागद गैया। यानी वह बुद्धि के भंडार है। आगर का मतलब होता है भंडार और उजागर है, यह सारा संसार जानता है कि वह बुद्धि का भंडार है, अपनी बुद्धि के द्वारा सारे संसार का संचालन करते हैं। और भव सागर की तरणी को खवैया है। इस संसार एक सागर है और उसमें राम नाम रूपी जो माध्यम है वह एक नाव की भांति है। सागर में यदि व्यक्ति अकेला हो और उसके पास सहारा नहीं हो तो उसे डूबना तय है, लेकिन यदि उसके पास नाव है तो वह तट पर जा सकता है। तो संसार भी क्या है कि मोह, माया, काम, क्रोध, लोभ आदि विकारों से और मनुष्य उनके वशीभूत होकर के संसार में सारी गतिविधियां करता है और अपने आप को अनुरक्त करता है। परिणाम स्वरूप वह संसार से मुक्त नहीं हो पाता, मोक्ष को प्राप्त नहीं कर पाता, भगवान को प्राप्त नहीं कर पाता। लेकिन जो राम की भक्ति को धारण कर लेता है तो वह उसके लिए एक तरह से इस सागर में नाव की भांति को प्राप्त कर लेता है और संसार सागर से पार हो जाता है। आगे वो बताते हैं कि व्यक्त विधान आनंद निधान है भक्ति सुधारस प्राण भवैया। वह व्यक्त विधान है, आशय क्या है, यानी जो विधान है, मर्यादाएं हैं संसार की, उसका उन्होंने न केवल अपने जीवन में आचरण किया बल्कि संसार को एक तरह से उपदेश भी दिया। तो विधान की भांति उन्होंने अपने आप को व्यक्त किया कि किस तरह से संसार में मर्यादा मार्ग पर चला जा सकता है और अपने आप को मर्यादा पुरुषोत्तम के रूप में स्थापित किया। भक्तों के लिए वह आनंद के निधान है, उन्हें आनंद प्रदान करने वाले हैं, उन्हें संसार से मुक्ति प्रदान कर परम धाम की ओर ले जाने वाले हैं। और इसीलिए कवि कहते हैं कि भक्ति सुधारस प्राण भवैया, और भक्ति रूपी अमृत के प्राण है, यानी राम की भक्ति होने पर ऐसा लगता है कि जैसे कोई अमृत का पान हो गया और अमृत के प्राण होने से व्यक्ति अमरता को प्राप्त हो जाता है। उसी प्रकार से जो राम की भक्ति को प्राप्त कर लेता है वह अमरता को प्राप्त कर लेता है।
आगे कवि कहते हैं कि जान यह अनुमान यह मन मान के दास। और यही जब कवि ने समझ लिया कि वो इस तरह के हैं कि बुद्धि के भंडार हैं, संसार सागर से पार कराने वाली नाव है, आनंद के निधान है और स्वयं मर्यादा पुरुषोत्तम है और जिसकी भक्ति को प्राप्त किया जा सकता है, तो कवि ने कहा कि जान यह है अनुमान, और मैंने ये जान लिया और मैंने अनुमान कर लिया और मेरे मन ने भी मान लिया कि तुम्हें राम का दास होना चाहिए, और इसी तरह से मैंने अपने राम को दास बन गया हूँ, राम की भक्ति को प्राप्त कर रहा हूँ। और इसीलिए क्योंकि कि मुक्ति को धाम है, राम तो स्वयं मुक्ति के धाम है और राम को धाम है, राम को मैंने पकड़ रखा है, राम नाम के धाम को पकड़ रखा है, रस्से को पकड़ रखा है, और राम का नाम का ही मेरे पास कागज़ है और इसी आधार पर मैं उसको गा रहा हूँ गैया, यानी राम के नाम को मैं अपने कागज़ पर लिख कर गा रहा हूँ, यानी कविता के माध्यम से, अपने पदों के माध्यम से मैं राम की भक्ति कर रहा हूँ। मुझे पता है कि वह मेरे लिए मुक्ति के धाम है और मैंने राम के नाम को पकड़ रखा है। तो आपने इस पद को देखा जिसमें रूपक अलंकार तो दिख ही रहा है आपको, भवसागर, इसी तरह से आनंद निधान में भी है, हाँ, सुधारस में भी है, तो ये सब। और देखो आप अंत्यानुप्रास देखिए, आप धाम है, राम है, दाम है, राम है, नाम है का, तो ये सब शब्द जो मम अंत्यानुप्रास की भी छटा शानदार है। और इसमें राम की भक्ति है तो भक्ति रस अपने आप में ही है, प्रसाद गुण है, सीधा साधा पद है जिसको कोई लाक्षणिकता निकालने की आवश्यकता नहीं है और न ही कोई इसका व्यंजनामूलक अर्थ है। कुल मिलाकर इसमें भक्ति की गई है, श्री राम की भक्ति की गई है। भाषा यहाँ पर साहित्यिक ब्रज है। अगला पद हम पढ़ते हैं, जहाँ भी कवि, जहाँ पर भिखारीदास राम की ही भक्ति कर रहे हैं। वो क्या कहते हैं कि जानो न भक्ति न ज्ञान की शक्ति हो, दास अनाथ अनाथ के स्वामी जू, मांगो ही तो बर दीन दया निधि दीनता मेरी चित भर हामी जू, जो बिच नाम के नेह को ब्योर है अंतर जामि निरंतर जामि जो, मोर से ना कुरु चेर से ना तजे राम नमामि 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 जू। जानो न अपनी असहाय अवस्था, एक जो भक्त होता है वह निश्चल होता है, अबोध होता है, उसे पता नहीं होता है कि भक्ति का स्वरूप क्या है और कैसे वो भगवान को प्राप्त करते हैं। यहाँ विनय पूर्वक उनसे निवेदन कर रहे हैं। क्या करते हैं वो? कहते हैं कि जानो न भक्ति न ज्ञान की शक्ति, है भगवान मैं भक्ति को नहीं जानता हूँ, मैं आपकी भक्ति कैसे करूँ, इससे मुझे परिचय ही नहीं है। और न ज्ञान की शक्ति, और ज्ञान की शक्ति भी मैं नहीं जानता हूँ कि ज्ञान मार्ग से कैसे भगवान को प्राप्त किया जा सकता है, जैसा कि पिछले संतों ने, साधकों ने, ऋषियों ने कहा है। तो मेरे पास न तो ज्ञान की शक्ति है न भक्ति का स्वरूप मुझे आता है। मैं तो सिर्फ क्या हूँ, हूँ दास अनाथ, मैं एक अनाथ दास हूँ, मेरा कोई स्वामी नहीं है। और इस स्थिति में सिर्फ मैं आपके शरण में हूँ और अनाथ के आप मेरे स्वामी हैं और इस अनाथ का कोई सहारा नहीं है, इसीलिए मैं आपसे विनती करता हूँ कि आप मेरे स्वामी हैं और इस अनाथ की रक्षा कीजिए और मेरे को भक्ति का दीजिए, ज्ञान की शक्ति दीजिए। मैं क्या मांग सकता हूँ आपसे कि मांगो इत वर दीन दया निधि दीनता मेरी चित वर हामी जू। और मैं तो सिर्फ इतना सा वर मांग रहा हूँ, मांगो इत वर। ये दीन जो है, ये गरीब व्यक्ति आपके सामने खड़ा है, अनाथ व्यक्ति आपके सामने खड़ा है, और ये दयानिधि में एक वर मांग रहा हूँ आपसे कि मेरी जो दीनता है, मेरी जो असहाय अवस्था है, मेरी जो गरीबी है, आर्थिक और भक्ति की गरीबी है, इन दोनों को ही आप अपने चित्त में भर लीजिए और हामी दे दीजिए हाँ वास्तव में तू ज़्यादा कुछ नहीं जानता है, अबोध है, तेरे पास कुछ भी नहीं है, और इसकी तू आप केवल स्वीकृति दे दीजिए, हामी भर दीजिए। क्योंकि मैं जानता हूँ कि जो बीच नाम के नेह को ब्योर है, अंतर जामी निरंतर जामी जो। मैं जो पता है कि आपके नाम का जो स्नेह यदि मुझ पर मिल गया तो मैं आपके अंतर्यामी स्वरूप को जान जाऊंगा। आपके नाम का मुझ पर कृपा हो गई, आपकी कृपा जो यदि हो गई तो मैं आपके नाम के नेह में डूब जाऊंगा और आपके अंतर्यामी स्वरूप का निरंतर जाप करता रहूंगा और उसकी शरण में आ जाऊंगा। सिर्फ आपकी स्वीकृति की देर है। और मेरी जो रसना है, मेरी जो जीव है, इसको तो केवल रस चाहिए और भक्ति का रस चाहिए, और राम को नमन करना छोड़ संभव नहीं है, और इसीलिए वो बार बार नमन करती है। यानी मेरी जिह्वा भी है वह सिर्फ आपकी भक्ति चाहती है, इसके सिवा उसको कुछ नहीं चाहिए। अतः आप एक बार मुझे स्वीकृति दीजिए कि आपको भक्ति प्राप्त है, आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है, मैं असहाय दीन अवस्था में हूँ। तो यहाँ देखिए इस पद में सवैया तो है, लेकिन विनता कितनी है, विनय कितना है, और अब भक्त किस तरह से भगवान के सामने खड़ा है, अपने आप को अबोध बता रहा है, इस बात का इस पद में वर्णन किया गया है। पदों की रचना देखो आप, यहाँ पर नमामि नमामि तो पुनरुक्ति प्रकाश के साथ एक नाद सौंदर्य भी उत्पन्न हो रहा है, और भक्ति शक्ति अनाथ, तो ये अनाथ में भी पुनरुक्ति प्रकाश आया है, अंत्यानुप्रास भी इसमें है, और कुल मिलाकर के विनय का पद है, प्रसाद गुण है, साहित्यिक ब्रज भाषा है, छंद इसमें सवैया है। ये एक और सवैया आ रहा है और इसमें गणनायक की वंदना है। गणपति बुद्धि के स्वामी होते हैं और किसी भी शुभ काम को शुरू करते हैं तो हमारे परंपरा में ये रहा है कि हम भगवान श्री गणेश की आराधना करते हैं। तो यहाँ पर वो वैसे ही कर रहे हैं कि करिवदन विमंडित ओज अखंडित पूरण पंडित ज्ञान परे, गिरि नंदन निकंदन असुर निखंडन सुर उर चंदन कीर्ति करे, भूषण मृग लक्षण वीर विलक्षण जन प्रणारक्षण पास धरे, जय जय गणनायक खल गण धावक दास सहायक विघ्न हरे।
करी वदन विमंडित ओज अखंडित पूर्ण पंडित ज्ञान करे। करी करी का मतलब होता है हाथी। और करी वदन यानी हाथी के मुख का उनका मुखड़ा है, हाथी का वदन है। विमंडित ओज, उस पर एक तरह से ओज मंडित है, यानी ओजस्विता लिए हुए उनका मुखड़ा है। और अखंडित पूर्ण पंडित है, और एक तरह से वह अखंडित है, जिन्हें खंडित नहीं किया जा सकता, यानी ज्ञान की पूर्णता उसके पास है, और ज्ञान से भरे हुए वह पूर्ण पंडित है, यानी ओजस्विता और पूर्ण ज्ञान के भरे हुए पंडित और वह गणपति जिनका मैं नमन करता हूँ। उनकी क्या विशेषता है? तो गिरि नंदन निकंदन असुर निखंडन। गिरिनंद, पर्वतों के स्वामी भगवान शिव के वो नंद हैं, पुत्र हैं, और हमेशा असुरों का निखंडन करते रहते हैं। जो असुरी वृत्ति के लोग हैं उन्हें उनसे भय रहता है, उनका नाश करने पर वो रहते हैं। सुर और देवताओं के हृदय के तो वो चंदन है, और इसीलिए वो उनकी कीर्ति को गान करते हैं, यानी देवता उनका गुणगान करते हैं क्योंकि वह सत्व के स्वामी हैं। वह हमेशा सत्व गुणों की रक्षा करते हैं, और जो असुरी वृत्ति के लोग होते हैं उनको उन्होंने नष्ट करने का धारण कर रखा है। इसीलिए गणपति सभी के, यानी जब जब भी विघ्न हर्ता के रूप में जाने जाते हैं, जब भी विघ्न आता है जीवन में, देवताओं के, नरों के, संसार लोक में, तब लोग गणपति की आराधना करते हैं। तो ऐसे कैलाशपति शिव का जो पुत्र गणपति हैं, मैं उनकी आराधना करता हूँ। और वह भूषण मृग लक्षण, और मृग लक्षणों से वो युक्त हैं, सुशोभित हैं। मृग लक्षण अर्थात वीरत्व के गुणों से लक्षण वो वो सुशोभित हैं। वीर विलक्षण, वो विलक्षण वीर हैं। और जन प्राणारक्षण और प्राण धरे, और जो भी उनके पास रक्षा के माँगता है, शरण में आता है, ऐसे जन की वह प्राण धरते हैं, अर्थात उनकी रक्षा करते हैं। ऐसे में जय जय गणनायक, गणन के नायक, खल गणधावक, जिनके नाम से दुष्ट लोग भागते हैं, इस दास के सहायक हैं। और मैं उनसे विनती करता हूँ कि मेरी जो सांसारिक विघ्नाएँ हैं, विघ्न हैं, उनका आप हरण करें, उनको आप नष्ट करें। तो यहाँ पर गणपति की वंदना करते हुए भिखारीदास ये आशा करते हैं कि जो भी सांसारिक विघ्न हैं, उनके क्रियाकलापों में, उनके मार्ग में जो बाधाएं हैं, उनका आप हरण करें और उसे भक्ति का आश्रय प्रदान करें। तो आज हमने इन तीन पदों को देखा, जिनमें ऊपरी दो पदों पर आपने राम भक्ति का पद था और तीसरा पद यहाँ पर है। तो ये भी आपका सवैया ही है, लेकिन इसमें माधुरी गुण की छटा है, जैसे नंद निकंदन सुर निखंडन लक्षण विलक्षण, तो एक तरह से नाथ सौंदर्य भी उत्पन्न हो रहा है। तो साहित्यिक ब्रज भाषा में जिस तरह से इन्होंने सवैया लिखा है, तो वो आप उसको अच्छी तरह से पढ़ें और उसका अर्थ करने की कोशिश करें। बहुत बहुत धन्यवाद। आज इतना ही।